नमस्कार दोस्तों, गुड इवनिंग सभी को। जल्दी जल्दी आप लोग लाइव आ जाइएगा और हमेशा अपन जैसे क्लास में पढ़ते हैं आज भी वैसे ही क्लास का सिलसिला अपन आगे बढ़ाएंगे। और राजस्थान के अपन हिस्ट्री पढ़ रहे थे और हिस्ट्री का जो प्रारंभिक टॉपिक जो थे हिस्ट्री के इतिहास के, वो राजस्थान में हम लोग पढ़ रहे थे। और इतिहास में अपन ने देखा भी था कि इतिहास में अपन लोग पढ़ रहे थे, अभिलेख हम लोगों ने पढ़ लिए थे। अभिलेख के बाद में अगर अपन बात करें तो हमने सिक्के भी पढ़ लिए थे, सिक्के भी पढ़ लिए थे, अभिलेख हम लोगों ने पढ़ लिए थे। अभिलेखों का अध्ययन अपना हो गया था। दूसरी बात करें तो सिक्के हम लोगों ने कल पढ़े थे। उसके बाद में हम लोग इतिहासकार पढ़ रहे थे कल, इतिहासकार है ना, कल अपन लोग इतिहासकार, ये टॉपिक अपना कल चल रहा था, तो थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखिएगा। ये अपन इतिहासकार अपन कल पढ़ रहे थे और इतिहासकारों में अपन ने कर्नल जेम्स टोड से लेकर के मोहनोत नैन सिंह को शायद कल अपन लोगों ने पढ़ लिया और इसके साथ साथ में डॉक्टर गौरी शंकर हीरानंद ओझा को हम लोगों ने पढ़ लिया था। डॉक्टर गौरी शंकर हीरानंद ओझा, श्यामल दास ददीवाड़िया है ना, एल पी टेसीटोरी को भी हम लोगों ने शायद पढ़ लिया था मेरे हिसाब से। तो अभिलेखों का अध्ययन अपन लोगों ने कर लिया था और सिक्कों का अध्ययन अपन ने कल किए भी था। इतिहासकार अपन लोग पढ़ रहे थे तो इतिहासकारों में हमने doctor Gauri Shankar Hiranand Ojha, colonel James Tod के बारे में भी अपन लोगों ने जानकारी वहां से प्राप्त कर ली थी यहाँ से। और अब हम लोग नेक्स्ट एक इतिहासकार के बारे में पढ़ते हैं। तो नेक्स्ट जो इतिहासकार है वो अपन बात करेंगे, श्यामलदास ददीवाड़िया को हम लोगों ने पढ़ लिया था, गौरी शंकर ओझा को भी पढ़ लिया था और एल पी टेसीटोरी को भी शायद कल हम लोगों ने पढ़ लिया और मोहनोत नैन सिंह को लास्ट में हमने पढ़ा था। और अब हम लोग पढ़ेंगे सूर्यमल मिश्रण। सूर्यमल मिश्रण आज का जो अपन का इतिहासकार रहेगा वो कौन है? सूर्यमल मिश्रण। सूर्यमल मिश्रण, सूर्यमल मिश्रण की अगर अपन लोग बात करें तो इनका जो जन्म है, ये जन्म इनको इनका 1815 में हरणा गांव बूंदी में हुआ। हरणा गांव बूंदी में, हरणा गांव बूंदी में इनका जन्म हुआ और बूंदी के शासक राम सिंह के दरबारी थे ये। बूंदी के शासक का नाम क्या था? राम सिंह, और राम सिंह के क्या थे ये? दरबारी थे। ये बात भी आप लोग अच्छी तरीके से ध्यान रखिएगा। कई बार है ना छोटे मोटे एग्जाम में इस प्रकार के प्रश्न जो है वो पूछ लिए जाते हैं कि जैसे मुहणोत नैण सिंह का पूछ लिया किनके दरबारी थे, तो आप लोग बता सकते हो मारवाड़ के शासक जसवंत सिंह प्रथम के दरबारी थे। डॉक्टर श्यामलदास ददीवाड़िया का अगर पूछे तो वो पहले शंभू सिंह के दरबारी थे, फिर साजन सिंह के दरबारी हो गए, है ना। वीर विनोद जिन्होंने कल लिखा, अपन ने कल उनके बारे में पढ़ा पूरी जानकारी। डॉक्टर गौरीशंकर हीरानंद ओझा की बात करें तो मेवाड़ के महाराणा सजन सिंह के आश्रय में रह करके वो उन्होंने भी राजस्थान के इतिहास की कुछ कुछ एक रियासतों का इतिहास लिखा। वैसे ही जैसे राव जैतसी है, राव जैतसी रो छंद लिखा बीठू सूजा नागरजोत ने। तो इस प्रकार के प्रश्न जो है वो कई बार पूछ लेते हैं कि कौन सा जो कवि है वो किस राजा का दरबारी रहा। तो सूर्यमल मिश्रण की अगर बात करें, सूर्यमल मिश्रण बूंदी के शासक राम सिंह के दरबारी थे और इनका जो जन्म है वो 1815 हरणा गांव बूंदी में हुआ। जाति से ये चारण थे, ये बात ध्यान रखना आप लोग। जाति से ये क्या थे? चारण थे। और उसके बाद में हम ये भी कह सकते हैं कि राजस्थान के राज्य कवि कहते हैं इनको, राजस्थान का राज्य कवि, ये भी आप अच्छी तरीके से ध्यान रखना। जैसे राजस्थान का राज्य वृक्ष वगैरह हो गया है ना, वृक्ष हो गया, पशु हो गया, पक्षी, वो आप लोगों को सबको याद भी है। तो इसी हिसाब से राजस्थान का राज्य कवि अगर किसी को कहा जाता है इतिहासकार को, तो वो कौन है? सूर्यमल मिश्रण है। इनका जो सबसे प्रसिद्ध ग्रंथ रहा वो आप सभी को मेरे हिसाब से पता भी है, और उस ग्रंथ का नाम है वंश भास्कर। ग्रंथ का नाम क्या है? वंश भास्कर। और वंश भास्कर इन्होंने लिखना जो प्रारंभ किया था 1840 में, पर ये अधूरा है, यानी पूरा नहीं कर पाए थे, ये पूरा नहीं कर पाए। तो आपके दिमाग में ये भी प्रश्न आया होगा कि वंश भास्कर को पूरा किसने किया, तो अपन कहेंगे मुरारी दान ने किया था। मुरारी दान, मुरारी दान जो थे ना ये जोधपुर के थे, ये भी थोड़ा सा ध्यान रखना। और मुरारी दान जो थे ये सूर्यमल मिश्रण के दत्तक पुत्र थे। दत्तक पुत्र का मतलब होता है गोद लिया हुआ पुत्र, गोद लिया पुत्र, ठीक है ना। तो अपन बात करेंगे कि वंश भास्कर, बहुत सारी कृतियां हैं सूर्यमल मिश्रण की, पर सभी कृतियों में से अगर सबसे प्रसिद्ध कोई कृति हम लोग देखें सूर्यमल मिश्रण जी की, तो वो कौन सी रहेगी? वंश भास्कर। वंश भास्कर 1840 में इन्होंने लिखना प्रारंभ किया था। उसके बाद में बूंदी के शासक राम सिंह के साथ में इनकी अनबन हो गई थी और इन्होंने वंश भास्कर को क्या छोड़ दिया था, बीच में छोड़ दिया। आप कहोगे कि वंश भास्कर को फिर पूरा किसने किया, लिखा है ना मैंने, पूरा नहीं कर पाए थे, पूरा किया था सूर्यमल मिश्रण के कुछ गोद लिया पुत्र मुरारीदान जो जोधपुर के थे, इन्होंने फिर इसको वंश भास्कर को क्या किया, पूरा किया। मैं आपको यहाँ एक छोटी सी जानकारी और भी दे देता हूँ कि जैसे पृथ्वीराज रासो आप लोगों ने कभी पढ़ा है, पृथ्वीराज रासो के बारे में आप ये भी जानते हैं मेरे हिसाब से पृथ्वीराज रासो लिखना प्रारंभ किया था चंद्रबरदाई। चंद्रबरदाई जो थे वो अजमेर के पृथ्वीराज थर्ड के दरबारी थे और मित्र भी थे, और इसलिए चंद्रबरदाई और चंद्रबरदाई भी जाति से चारण थे और सूर्यमल मिश्रण भी जाति से क्या है, चारण है। तो चंद्रबरदाई और पृथ्वीराज थर्ड के बारे में मित्र भी थे, तो ऐसा भी कहा जाता है कि एक थाल जन्म और एक थाल मरण, दोनों का जन्म एक ही साथ हुआ था और मृत्यु भी गजनी में एक ही साथ हुई थी। तो इसलिए चंद्रबरदाई ने चौहानों का सबसे बड़ा अगर ग्रंथ कोई लिखा तो वो लिखा पृथ्वीराज रासो, पर वो पूरा नहीं कर पाए थे और पूरा उनके पुत्र ने किया था। ठीक है, तो ये भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। राजस्थान में ऐसे दो ही ग्रंथ है जिनको शुरुआत तो उनके पिताजी ने की, पर उनके बाद में पूरा उनके उन्होंने उनके पुत्रों ने किया। जैसे वंश भास्कर को पूरा किया किसने, मुरारीदान ने, और पृथ्वीराज रासो जो है वो चंद्रबरदाई के जो पुत्र थे उन्होंने उनको पूरा किया। ठीक, तो सूर्यमल मिश्रण, वंश भास्कर इनकी सबसे बड़ी बुक रही है। आप पूछोगे कि सर वंश भास्कर में ऐसा क्या लिखा है, तो वंश भास्कर में बूंदी का इतिहास है। किसका इतिहास है? बूंदी का इतिहास है। बूंदी के इतिहास कहने का मतलब हम ये कह सकते हैं कि हाड़ौती प्रदेश का जो प्रारंभिक, आपसे अगर इस प्रकार का प्रश्न पूछे ना कि हाड़ौती में सबसे पहले हाड़ा राजाओं ने स्थापना किस जगह, तो बूंदी जो है वो कोटा से प्राचीन है, क्योंकि सबसे पहले रियासत बूंदी थी, बूंदी से अलग कोटा हुआ, कोटा से अलग फिर बारां और झालावाड़ लास्ट में रियासत बनी जो अंग्रेजों के द्वारा उसकी स्थापना की गई। तो वंश भास्कर में बूंदी का राज्य का इतिहास है और वंश भास्कर जो है वो लिखना किन्होंने प्रारंभ किया, सूर्यमल मिश्रण ने किया प्रारंभ। इनको राजस्थान का राज्य कवि भी कहा जाता है और जाति से ये क्या थे, चारण थे। तो आप लोग शायद मेरे हिसाब से समझ पा रहे हैं। नेक्स्ट हम लोग अगर बात करें सूर्यमल मिश्रण के बारे में जानकारी और हम लोग देखें तो हम ये कहेंगे कि सूर्यमल मिश्रण की एक ही कृति नहीं है, सूर्यमल मिश्रण की बहुत सारी कृतियां हैं। तो हम लोग अगर बात करें <coughs> सूर्यमल मिश्रण की और कृतियां, तो जैसे आप लोग पता भी है आप लोगों को, एक कृति हो जाएगी छंदोमयूख। कौन सी हो जाएगी? छंदोमयूख। एक हो जाएगी बलवंत विलास, बलवंत विलास। एक अगर कृति की बात करें तो वीर सतसई, वीर सतसई, वीर सतसई जो है ना वो वीरों को जगाने के लिए अठारह सौ सत्तावन क्रांति में सूर्यमल मिश्रण ने लिखी थी। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय वीर सतसई लिखा और इसमें बहुत अच्छी बात लिखी थी सूर्यमल मिश्रण ने कि एक पुत्र को मां सिखा रही है कि बेटा अंग्रेजों को जो है अपनी धरती जो है वो नहीं देनी है, इसलिए इसमें लिखा भी एक दुआ, इला ना देनी आपणी हलरियो हलुराय पूत सिका पालने मरण बढ़ाई माए। तो ये इसमें सूर्यमल मिश्रण ने वीर सतसई में लिखा है। बलवंत विलास भी इन्हीं का ही है, छंदोमयूख इन्हीं का ही है सूर्यमल मिश्रण का। और सूर्यमल मिश्रण की अगर प्रथम कृति की हम लोग बात करें, प्रथम कृति की अगर बात करें तो वो प्रथम कृति कौन सी रहेगी, तो हम कहेंगे रामर जाट। रामर जाट, ये थोड़ा सा ध्यान रखना, रामर जाट जो है ये सूर्यमल मिश्रण की प्रथम कृति है। इस प्रकार के प्रश्नों का भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। गुड इवनिंग सभी को, गुड इवनिंग। क्लास को सबसे ज्यादा शेयर कर दो सब सारे। गुड इवनिंग सभी को, गुड इवनिंग। हाँ, तो हम कहेंगे कि सूर्यमल मिश्रण की छंदोमयूख है, सती रासो, सती रासो भी इन्हीं की है। सूर्यमल मिश्रण का एक और ग्रंथ है जिसका नाम है सती रासो। क्या नाम है? सती रासो। तो सती रासो जो है वो भी सूर्यमल मिश्रण का। छंदोमयूख की अगर बात करें तो भी सूर्यमल मिश्रण, बलवंत विलास की अगर बात करें तो भी सूर्यमल मिश्रण। वीर सतसई अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में लिखा था, ये ध्यान रखना आप लोग, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में लिखा। वंश भास्कर इनका सबसे बड़ा प्रसिद्ध ग्रंथ रहा जिसमें बूंदी राज्य का क्या लिखा है, इतिहास लिखा है। मुरारीदान ने इनको पूरा किया, 1840 में प्रारंभ किया और 1856 के समथिंग ये पूरा हुआ था। अठारह सौ छप्पन में इनकी अनबन हो गई थी सूर्यमल मिश्रण और राम सिंह की। तो राम सिंह के क्या थे, ये दरबारी थे। तो इस प्रकार के प्रश्नों को आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। तो सूर्यमल मिश्रण जो है वो हम अपन कहेंगे कि बहुत बड़े अच्छे कवि रहे और कवि भी रहे और ये राजस्थान के इतिहासकार भी रहे, इसका भी थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखिएगा। तो सूर्यमल मिश्रण हम लोगों ने देखा और सूर्यमल मिश्रण से पहले हम लोगों ने, आपने शायद लिख लिया होगा, नहीं मैं आगे चल रहा हूँ थोड़ा। अब देखिएगा, मैं कुछ एक आपको रिपीट करवा देता हूं, क्योंकि मैं बता देता हूं कि आपने कौन कौन से अपने इतिहासकार राजस्थान के पढ़े हैं। देखो, एक नंबर हमने पढ़ा था कर्नल टॉड, है ना। कर्नल टॉड के बाद में हम लोगों ने पढ़ा था श्यामल दास। किसको पढ़ा था? श्यामल दास। श्यामल दास के बाद में हमने पढ़ा था गौरी शंकर ओझा को, गौरी शंकर हीरानंद ओझा, हीरानंद ओझा, ठीक है। उसके बाद में हमने पढ़ा था मुहणोत नैण सिंह, मुहणोत नैण सिंह। मुहणोत नैण सिंह के बाद में हमने पढ़ा था एलपी टेसीटोरी, एलपी टेसीटोरी को हम लोगों ने पढ़ा। एलपी टेसीटोरी के बाद में अगर अपन बात करेंगे तो हमने पढ़ा है सूर्यमल मिश्रण, सूर्यमल मिश्रण, सूर्यमल मिश्रण को हम लोगों ने पढ़ा। एक कवि का नाम, एक इतिहासकार का नाम और लिख लीजिए जिनका नाम है कवि बांकीदास। ये थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखिएगा, कवि बांकीदास जी का थोड़ा ध्यान रखिएगा। इनका भी जो जन्म है वो जोधपुर में हुआ, कवि बांकीदास जो है इनका भी जन्म जोधपुर में हुआ। और कवि बांकीदास की जो विशेष बात रहेगी वो ये रहेगी कि जैसे Bikaner के राठौड़ों री ख्यात तो किसने लिखी थी, दयालदास सिंढायच ने लिखी थी। वैसे ही कवि बांकीदास ने मारवाड़ के राठौड़ों री ख्यात लिखी थी। तो ये थोड़ा सा आप थोड़ा ध्यान रखिएगा। इन्होंने क्या लिखा तो अपन कहेंगे मारवाड़ राठौड़ों री ख्यात। मारवाड़ राठौड़ों री जो ख्यात है वो किसने लिखी थी, कवि बांकीदास ने लिखी। ये आप लोग अच्छी तरीके से ध्यान रखिएगा। कवि बांकीदास जो है इन्होंने कवि बांकीदास जो है इन्होंने मारवाड़ राठौड़ों री क्या लिखी, ख्यात लिखी। ये भी आप थोड़ा सा अच्छी तरीके से ध्यान रखिएगा। कवि बांकीदास जी हम लोगों ने पढ़ लिया है। और कवि बांकीदास के बाद में कन्हैयालाल सेठिया जो है वो हम लोग साहित्य में पढ़ेंगे। यहाँ अब कन्हैयालाल सेठिया को हम लोग नहीं पढ़ेंगे। और मेरा क्लास में अच्छी तरीके से करवाया हुआ है तो अभी वो भी थोड़ा सा ध्यान है रखिएगा आप लोग। क्लास में मेरा अच्छी तरीके से कन्हैयालाल सेठिया और शंकरदान सामोर वगैरह सब करवा रखे हैं मैंने, तो वहाँ भी आप कंफ्यूज नहीं हुए और अच्छी तरीके से देख लीजिएगा। तो ये राजस्थान के हम लोगों ने इतिहासकार देखे। कर्नल जेम्स टॉड के बारे में हमने पूरी जानकारी देखी। श्यामलदास ददीवाड़िया को पढ़ लिया था। गौरी शंकर ओझा की अगर आप, मैंने पूरी बात आप लोगों को बता दी थी। भारतीय प्राचीन लिपि माला इनका अच्छा ग्रंथ रहा और वो सबसे प्रसिद्ध कृति मानी जाती है गौरी शंकर ओझा की, जिसकी वजह से हम ये कह सकते हैं कि गौरी शंकर जी ओझा का नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड में, गिनीज वर्ल्ड ऑफ बुक में इनका शामिल हुआ। और इसीलिए इनको राजस्थान का गरीबन कहा जाता है। थोड़ा ध्यान रखना, राजस्थान का क्या कहा जाता है, गरीबन। ये प्रश्न कई बार थोड़ा सा पूछ लिया है, थोड़ा हटकर के प्रश्न है। डॉक्टर गौरी शंकर हीरानंद ओझा को राजस्थान का गरीबन कहा जाता है। इन्होंने सबसे पहले सिरोही का इतिहास लिखा, उसके बाद मेवाड़ का भी कुछ पार्ट लिखा, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, कोटा, बूंदी और जोधपुर का प्रथम भाग ये लिख पाए। इसलिए डॉक्टर गौरी शंकर हीरानंद ओझा का राजस्थान का प्रथम पूर्ण इतिहासकार माना जाता है। मैंने कल आप लोगों को अच्छी तरीके से बताया, पूर्ण इतिहासकार, पूर्ण इतिहासकार भी इनको कहा जाता है। मोहनोत नैण सिंह की तो हमने सारी बात पढ़ी थी अच्छी तरीके से। एलपी टेसिटोरी का जो जन्म है वो मैंने आप लोगों को जन्म की तारीखें वगैरह सब करवा रखी है। उदीने शहर, उदीने शहर कहाँ पड़ता है तो हम कहेंगे इटली में पड़ता है। और अठारह सौ सत्तासी में इनका 13 दिसंबर अठारह सौ सत्तासी को एलपी टेसिटोरी, लुइस पीजियो टेसिटोरी पूरा नाम है, इनका जन्म हुआ। इसीलिए उदीने शहर और Bikaner शहर को जुड़वा शहर के नाम से भी जाना जाता है। उदीने शहर और उदीने जो शहर है उसको और Bikaner को क्या है, जुड़वा शहर के नाम से जानते हैं।
कौन सा शहर कहते हैं? Bikaner को। और उदीने शहर को जुड़वा शहर के नाम से जाना जाता है, क्योंकि एलपी टेसिटोरी की जो कर्मस्थली रही वो भी Bikaner रही और यहाँ इन्होंने चारण साहित्य का अवलोकन भी किया और मृत्यु भी यहीं हो गई थी। कब्र और पार्क भी यहाँ म्यूजियम के पास में इनका बना हुआ है। सूर्यमल मिश्रण की अभी हमने बात पढ़ी, इनकी पहली कृति रामर जाट थी। बूंदी के शासक राम सिंह के ये क्या थे? दरबारी कवि थे। नेक्स्ट हम लोग अगर बात करें कवि बांकीदास को हमने पढ़ लिया था, जन्म जोधपुर में हुआ था और मारवाड़ राठौड़ और ख्यात भी किसने लिखी? कवि बांकीदास ने। अब हम लोग थोड़ी सी सबसे इंपॉर्टेंट जो जानकारी है वो पढ़ रहे हैं, तो वो आप लिखिएगा राजस्थान के संग्रहालय। राजस्थान के संग्रहालय, ये भी आप लोग अच्छी तरीके से थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। राजस्थान के जो संग्रहालय, वैसे तो हर जिले में संग्रहालय बना हुआ है, जैसे उदयपुर में भी अपना संग्रहालय है, अजमेर में भी संग्रहालय है, जयपुर में, Bikaner में, सभी जगह हैं। बाकी इस इन्हीं सभी संग्रहालयों से हम अगर बात करें सबसे जो इम्पोर्टेंट जो राजस्थान के संग्रहालय है दो चार पाँच, उनका थोड़ा सा हम लोग साथ साथ में जिक्र कर लेते हैं। एक तो आपको एक ध्यान रखना है कि राजपूता राजपूताना राजपूताना संग्रहालय, राजपूताना संग्रहालय कहाँ है? तो आप कहोगे कि राजपूताना जो संग्रहालय है वो अजमेर में है। ये थोड़ा सा ध्यान रखना आप लोग। राजपूताना संग्रहालय कहाँ है? तो आप कहोगे ये अजमेर में है। दूसरी बात हम कहेंगे गंगा गोल्डन जुबली संग्रहालय, दो नंबर अगर आएगा कोई तो वो आएगा गंगा गोल्डन जुबली संग्रहालय। गंगा गोल्डन जुबली संग्रहालय जो है ये Bikaner में है। महाराजा गंगा सिंह ने बनवाया था गंगा गोल्डन जुबली संग्रहालय और ये एलपी टेसिटोरी की देन है। अगर आपसे ऐसा प्रश्न पूछ लेना कि एलपी टेसिटोरी की देन से राजस्थान में कौन सा संग्रहालय बना, तो वो हमारे Bikaner में बना, गंगा गोल्डन जुबली संग्रहालय Bikaner में है। नेक्स्ट हम लोग अगर बात करेंगे तो वो है अलवर पोल संग्रहालय। तीन नंबर जो संग्रहालय आएगा वो ये है अल्बर्ट हॉल संग्रहालय। अल्बर्ट हॉल संग्रहालय, अल्बर्ट हॉल जो संग्रहालय है ये जयपुर में है, आपको सभी को पता है। अल्बर्ट हॉल का निर्माण जो है वो जयपुर में करवाया गया था प्रिंस अल्बर्ट के आगमन पर, और अल्बर्ट हॉल जो है वो संग्रहालय कहाँ है? जयपुर में। ये भी थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखना, अठारह सौ छिहत्तर में इनको बनाया गया था राम सिंह सेकंड के द्वारा। इनका जो निर्माण है वो अठारह सौ अठारह सौ छिहत्तर। किसके द्वारा? तो हम कहेंगे राम सिंह सेकंड के द्वारा। राम सिंह सेकंड जो जयपुर के शासक थे, जिन्होंने अल्बर्ट हॉल का क्या करवाया था, निर्माण करवाया था प्रिंस अल्बर्ट के आगमन पर। तो अल्बर्ट हॉल कहाँ हो जाएगा? जयपुर में हो जाएगा। एक जो संग्रहालय है वो है श्री बागड़ संग्रहालय। चार नंबर जो संग्रहालय रहेगा वो कौन सा रहेगा? बागड़ संग्रहालय। बागड़ जो संग्रहालय है, बांगड़ संग्रहालय नहीं है, बागड़ जो संग्रहालय है वो पाली में है। ये कहाँ है? बागड़ संग्रहालय पाली में। ये ये अच्छा प्रश्न है, इसको कई बार पूछ भी लिया है आरपीएससी ने। तो बागड़ संग्रहालय पाली में है और यही जो है इसी संग्रहालय में क्या है, सुगाली माता की मूर्ति रखी है। सुगाली माता की मूर्ति रखी गई है। अब यहां ध्यान रखना, सुगाली माता की बातें एक दो मैं बता दूं, वैसे तो कल्चर में मैं आपको करवाऊंगा। सुगाली जो माता है, सुगाली माता का मंदिर वे पाली में, एरिनपुरा पाली में पहले प्रमुख मुख्य मंदिर था। इनकी जो मूर्ति थी वो अंग्रेजों के द्वारा अजमेर में भी स्थापित करवाई गई थी, वहां ले गए थे, यहाँ से मूर्ति उखाड़ करके। दूसरी बात हम अगर करें, एक बार छोड़ दो, लास्ट में बता देंगे। बागड़ संग्रहालय हो जाएगा पाली में, सुगाली माता की मूर्ति है। और दूसरी बात करेंगे, सुगाली माता को जो है ना वो अठारह सौ सत्तावन की, अठारह सौ सत्तावन क्रांति की देवी कहते हैं। कि क्या कहते हैं? देवी कहते हैं। कुशाल सिंह चंपावत, कुशाल सिंह चंपावत, कुशाल सिंह चंपावत की कुल देवी मानी जाती है। कुशाल सिंह चंपावत की क्या मानी जाती है? कुल देवी। इसका प्रश्न कई बार कल्चर में इस प्रकार आता है कि दस हाथ चौपन है कि या चौपन हाथ दस सिर है, तो थोड़ा ध्यान रखना इनका। चौपन तो हाथ है, चौपन हाथ और दस सिर वाली देवी कौन सी है? तो आप क्या कहोगे? सुगाली माता है। ध्यान रखिएगा सुगाली माता। और <coughs> हाँ, दस सर चौपन भुजा वाली राजू मोड़, बिल्कुल। <coughs> नेक्स्ट हम लोग अगर बात करें, बागड़ संग्रहालय पाली में हो गया। सर छोटू राम संग्रहालय का प्रश्न कई बार आ गया है, तो इनका भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। आप लोगों ने शायद लिख लिया होगा, मैं आगे चल रहा हूं। सर छोटू राम संग्रहालय, छोटू राम जो संग्रहालय है ना, ये हनुमानगढ़ में है। कहाँ है ये? हनुमानगढ़ में, ध्यान रखना आप लोग। कालीबंगा संग्रहालय तो आपको पता ही है, लिखवाने की जरूरत नहीं। कालीबंगा संग्रहालय भी कहाँ है? हनुमानगढ़ में है। और सर छोटू राम संग्रहालय भी हनुमानगढ़ में। उमेद भवन पैलेस संग्रहालय जोधपुर में है।
उमेद भवन संग्रहालय जो है ना, ये कहाँ है? जोधपुर में है, जोधपुर में। इससे उमेद भवन संग्रहालय जो है, उमेद भवन का जो निर्माण है वो जोधपुर के शासक उमेद सिंह ने करवाया था। उमेद सिंह, उमेद सिंह ने इनका क्या करवाया था? निर्माण करवाया था। थोड़ा ध्यान रखिएगा आप लोग। नेक्स्ट हम लोग अगर बात करें, उमेद भवन जो पैलेस संग्रहालय जोधपुर में है ना, इनको चित्र पैलेस के नाम से भी जाना जाता है। सिटी पैलेस संग्रहालय जयपुर में है, सबको पता है। सिटी पैलेस, सिटी पैलेस संग्रहालय जो है वो कहाँ है? तो आप कहोगे संग्रहालय कहाँ है? जयपुर में है। सिटी पैलेस संग्रहालय जो है ना वो जयपुर में है। और यहाँ चांदी के दो पात्र रखा हुआ है, गंगा जुबली जिनका नाम है, और मान सिंह सेकंड ने इनका निर्माण करवाया था। निर्माण किसने करवाया था? मान सिंह सेकंड। मान सिंह सेकंड ने निर्माण करवाया था। और दो क्या रखे हुए हैं? चांदी के पात्र रखे गए हैं, दो चांदी के पात्र, ये भी थोड़ा सा ध्यान रखना। सिटी पैलेस है ना, इसको चंद्र महल के नाम से भी जानते हैं। कौन से महल के नाम से जानते हैं इनको? चंद्र महल के नाम से भी जाना जाता है। चंद्र महल के नाम से जाना जाता है। चांदी के दो पात्र भी यहाँ रखे गए हैं। तो सिटी पैलेस संग्रहालय है ना, ये जयपुर में निर्माण मान सिंह सेकंड ने करवाया, ये भी थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखना। और मेड़ता संग्रहालय नागौर में हो जाएगा। मेड़ता जो संग्रहालय है ना वो कहाँ हो जाएगा? नागौर में हो जाएगा। मेड़ता वो तो नाम से ही पता चल रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जैसे कालीबंगा संग्रहालय के हम लोग अगर बात करें तो कालीबंगा कहाँ है? हनुमानगढ़ में। वैसे मेड़ता संग्रहालय हो जाएगा नागौर में। अब जो हम अगर बात करें विक्टोरिया हॉल संग्रहालय, ये अच्छा प्रश्न है। विक्टोरिया हॉल संग्रहालय, विक्टोरिया हॉल संग्रहालय जो है ना ये उदयपुर में है। ये कहाँ है? उदयपुर में, थोड़ा ध्यान रखना। विक्टोरिया हॉल संग्रहालय जो है ये उदयपुर में है, इसका भी थोड़ा ध्यान रखना। निर्माण महाराणा फतेह सिंह ने करवाया था अठारह सौ सत्तासी में। निर्माण जो है वो महाराणा फतेह सिंह, निर्माण महाराणा फतेह सिंह ने करवाया था 1887 में। ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा आप लोग। तो विक्टोरिया हॉल संग्रहालय कहाँ है? तो हम कहेंगे उदयपुर में है।
उदयपुर में है। नेक्स्ट हम लोग अगर बात करें सरदार म्यूजियम, तो ये जोधपुर में है। कौन सा म्यूजियम? सरदार, सरदार संग्रहालय जो है ना, ये कहाँ है? जोधपुर में है, जोधपुर में। और इनका जो निर्माण है वो जोधपुर के शासक सरदार सिंह ने करवाया था। सरदार सिंह ने इनका क्या करवाया? निर्माण करवाया। जसवंत थड़ा जो है ना, एक थमिया महल जो जसवंत थड़ा जो है वो भी जोधपुर में है। तो जसवंत थड़ा का निर्माण भी किसने करवाया था? इन्होंने करवाया था, जसवंत थड़ा। ये भी जसवंत थड़ा भी काम पड़ता है, तो आप कहोगे जोधपुर। राजस्थान का ताजमहल कहते हैं इसको, जसवंत थड़ा को, तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा आप लोग। राम राम सर जी, बिल्कुल राम राम। बी आर चौधरी राम राम, बिल्कुल सभी को राम राम। नेक्स्ट हम लोग अगर बात करें लोक कला संग्रहालय, तो हमने लोक कला संग्रहालय, लोक कला जो संग्रहालय है ना, ये लोक कला, लोक कला जो संग्रहालय है ये उदयपुर में है। कहाँ है? उदयपुर में। ये भी थोड़ा सा ध्यान रखना आप। लोक कला संग्रहालय जो है ये उदयपुर में है। प्राच्य विद्या प्रतिष्ठान संग्रहालय, ये बहुत बार प्रश्न आया प्राच्य का, प्राच्य विद्या प्रतिष्ठान संग्रहालय, ये बहुत बार आया है, बहुत बार प्रश्न इसका पूछा गया है, इसको आप नोट ही कर लेना। प्राच्य विद्या प्रतिष्ठान संग्रहालय, ये जो है संग्रहालय जो है ये कहाँ है? जोधपुर में। इसका प्रश्न कई बार आ गया है। एक अपने Bikaner में अगर आपको पता है तो राजस्थान अभिलेखागार संग्रहालय है ना, राजस्थान, राजस्थान अभिलेखागार, ये जो है ना ये कहाँ है? Bikaner में है। इसकी स्थापना को लेकर के बहुत बार प्रश्न आया है। इसकी स्थापना 1955 में हुई थी, ये थोड़ा सा ध्यान रखना आप लोग। तो राजस्थान अभिलेखागार जो है ये Bikaner में है और इसकी स्थापना कब? 1955 में हुई। स्थापना को लेकर कई बार प्रश्न आया है। तो हमने राजस्थान के कुछ एक संग्रहालय हम लोगों ने देखे, जिसमें गंगा गोल्डन जुबली संग्रहालय Bikaner में हो गया जैसे है ना, और उसके बाद में अल्बर्ट हॉल संग्रहालय जो है वो जयपुर में हो गया, सिटी पैलेस संग्रहालय हो गया जयपुर के अंदर। उसके बाद में हमने राजस्थान के अंदर उदयपुर का देखा, जिसमें हम कह सकते हैं विक्टोरिया हॉल संग्रहालय जो है ये भी उदयपुर में मेवाड़ का निर्माण किसने करवाया? मेवाड़ के महाराणा फतेह सिंह ने। उसके हिसाब से हमने बागड़ संग्रहालय भी देखा जो कहाँ पड़ता है? पाली के अंदर है ना। उसी हिसाब से हमने राजस्थान के प्राच्य विद्या प्रतिष्ठान संग्रहालय, ये बहुत बार प्रश्न आया है इसका, प्राच्य विद्या प्रतिष्ठान संस्थान जो संग्रहालय जो है ये जयपुर में है, है ना, जोधपुर में है, ये भी थोड़ा ध्यान रखना। राजस्थान अभिलेखागार जो है इसकी स्थापना बहुत बार प्रश्न पूछा गया 1955 में, और है कहाँ ये? Bikaner में। ये भी थोड़ा सा आप लोग अच्छी तरीके से ध्यान रखिएगा।
सभी को गुड इवनिंग, जल्दी जल्दी लाइव आ जाओ, आज बच्चे कम है, क्या बात है, या पढ़ने वाले भी इतने इतने ही हैं। तो ये हमारे संग्रहालय हम लोगों ने देखे और इससे पहले हम लोगों ने इतिहासकार पढ़ लिए हैं। अब हम राजस्थान का इतिहास का सबसे महत्वपूर्ण जो भाग है वो देख रहे हैं, तो वो है हमारे राजस्थान के इतिहास का सभ्यताएं। सभ्यताएं ये आप अच्छी तरीके से ध्यान रखना। बस सभ्यताओं में मुख्य मुख्य चीज सभ्यताएं करवाऊंगा, बाकी मैंने ऑलरेडी 57 सभ्यताएं ऑफलाइन क्लास जब भी आपकी हुई पहले उनमें मैंने अच्छी तरीके से करवा रखी है, पटवार में भी और आरएस के बैच में भी और जो भी है रीट वगैरह जितने भी बैच थे उनमें सब में करवा रखी है। अब मैं सिर्फ सभ्यताओं की जो विशेष महत्व महत्वपूर्ण जो बात है वो भी मैं आपको सिर्फ यही बताऊंगा। तो आप थोड़ा सा सुनने में ज़्यादा, मैं बार बार आपको यही कह रहा हूँ कि लिखो आप कम, आपके लिखे हुए हैं, जो आपके नोट्स आपने यहाँ से तैयार किए थे वो आपने अपने सामने रखिएगा, एक पेंसिल या पेन अच्छे से रखिएगा और जो चीज़ आपको अच्छी लगे या इंपॉर्टेंट लगे उसको नोट करते जाइएगा, बाकी सुनते रहिएगा। सभ्यताओं की अगर बात करें ना तो सभ्यताओं से पहले हम लोग कुछ बात करें, जैसे पूरा पाषाण काल की बात करें, मध्य पाषाण काल की बात करें या फिर नव या उत्तर पाषाण काल की बात करें। आजकल के ज़माने में वहाँ से प्रश्न बहुत ज़्यादा आने लगे। सीधा ऐसा प्रश्न पूछता है कि निम्न में से चार स्थान दे देगा आपको और ऐसा प्रश्न पूछेगा कि निम्न में से बताइए यहाँ नव पाषाण काल के अवशेष मिले या नहीं मिले, और यहाँ से मध्य कहाँ से मध्य पाषाण काल के अवशेष मिले, कहाँ से पूरा पाषाण काल के अवशेष मिले, कहाँ से कृषि के अवशेष मिले हैं, है ना। इस प्रकार के प्रश्न ज़्यादा आते हैं। तो हम थोड़ा सा इतिहास के प्रारंभिक भाग में जा रहे हैं तो वहाँ थोड़ा आप लोग अच्छी तरीके से ध्यान रखिएगा। प्रारंभिक बात की यही रही हमें सभ्यताओं में हम जो जब भी पढ़ाएंगे तो पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, उत्तर या नव पाषाण काल जो है वो पढ़ेंगे। तो अब आपको लिखना नहीं है, आपको सुनना है। मेरा करवाया हुआ अच्छी तरीके से आप सभी लोगों को सिर्फ और सिर्फ सुनते रहिएगा। इतिहास की प्रारंभिक, चाहे वो इंडियन हिस्ट्री हो चाहे rajasthan history हो, जहां से हम लोग इतिहास को समझते हैं ना, वहां से मैं आप लोगों को दो तीन बातें अच्छी अच्छी बता देता हूं। देखो आप जब भी इतिहास हम लोग पढ़ते हैं ना तो दो तीन भागों में इतिहास को बांटा जाता है। एक है प्रागैतिहासिक, प्रागैतिहासिक काल, एक है आद्य ऐतिहासिक काल और एक है ऐतिहासिक काल।
इतिहास के ये तीन भाग माने जाते हैं। इतिहास को तीन टुकड़ों में बांट करके पढ़ा जाता है। आप जब भी पढ़ते हो तो इन तीन इतिहासों को अलग अलग तौर तरीके से पढ़िएगा। प्रागैतिहासिक काल जो है ना, ये मानव का प्रारंभिक काल माना जाता है। प्रारंभिक काल का मतलब यहाँ से मानव की उत्पत्ति मानी जाती है। मानव की क्या मानी जाती है? उत्पत्ति मानी जाती है। टाइम पीरियड आपको नहीं याद रखना है। ये दो लाख चालीस हजार वर्ष पहले का काल माना जाता है, ये दस हजार वर्ष पहले का है, और ये नौ हजार या आठ छह से नौ हजार वर्ष पहले का काल माना जाता है ऐतिहासिक काल। कोई बात नहीं है। प्रागैतिहासिक काल जो है वो प्रारंभिक काल इतिहास माना जाता है, जिसमें मानव की उत्पत्ति मानी जाती है। यहाँ फिर आद्य ऐतिहासिक काल दूसरा भाग हो जाएगा और ऐतिहासिक काल तीसरा भाग हो जाएगा। अब देखिएगा आप लोग, यहाँ प्रागैतिहासिक काल में जो है ना तीन भाग आपको जो मिलते हैं, या फिर एक ही काल में बता देता हूं, पाषाण काल हुआ। पाषाण काल का मतलब क्या हुआ, किसका युग हुआ, तो हम कहेंगे पत्थर का युग हुआ। सबसे पहले मानव ने धातु में प्रयोग हाथ में थोड़ी ना लेगा, धातु का प्रयोग थोड़ी ना करेगा, पहले तो पत्थर का ही किया था। पत्थर को पत्थर से टच किया तो आग जल गई, है ना, आग का आविष्कार हुआ। उसके बाद में धीरे धीरे मानव समझदार हुआ था। तो पहले काल में पत्थर के प्रयोग करता था मानव। पत्थर के बाद में हम लोग अगर कहें तो उसके बाद में तांबा हो जाएगा। तांबे के बाद में हम लास्ट में अगर बात करें तो वो हो जाएगा लोहा। तो पहले पत्थर, फिर तांबा, फिर लास्ट में कौन सा हो जाएगा, लोहा धातु का मानव ने प्रयोग लास्ट समय में किया था, अंतिम समय के अंदर। तो इस पाषाण काल जो है ये इसी में आएगा। प्रागैतिहासिक काल जो है इसी के अंदर तीन काल आते हैं, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, नव या फिर उत्तर पाषाण काल। तो आप सिर्फ और सिर्फ सुनते रहिएगा, आपको अच्छी तरीके से मेरे हिसाब से समझ में आ जाएगा। तो ये प्रारंभिक काल माना जाता है या मानव की उत्पत्ति मानी जाती है, और इसी में हम ये कह सकते हैं कि पाषाण काल जो है वो इसी में आता है। यानी ये जो युग रहा वो किसका युग रहा, तो हम कहेंगे ये पत्थर का युग रहा, पत्थर का युग रहा, ये थोड़ा ध्यान रखिएगा। इसके बाद में धीरे धीरे मानव समझदार हुआ, तो समझदार होने के बाद में दूसरा काल कौन सा प्रारंभ हो गया, आद्य ऐतिहासिक काल। इसमें हम ये कह सकते हैं कि यहां लेखन कार्य नहीं मिलता है, यहां लेखन कार्य नहीं मिलता है, पर यहां लेखन कार्य मिलता है। लिखने की विधि तो यहां मिलती है, पर लिखने की यानी हम कह सकते हैं कि यहां पर लेखन कार्य तो मिलता है, लेखन कार्य तो मिलता है, पर लेखन कार्य की जो विधि रही वो विधि पढ़ी नहीं गई थी। इसका मतलब ये हम ये कह सकते हैं कि लेखन कार्य तो दूसरे काल में मिला, पर लेखन विधि जो थी वो पढ़ने लायक थी नहीं, जिसको दाएं से तो बाएं लिखा गया और बाएं से दाएं लिखा गया। इसका मतलब इसमें विधि कौन सी रही, तो हम कहेंगे विधि जो थी ना वो दाएं से तो क्या लिखी जाती थी, बाएं लिखी जाती थी, और फिर उसके बाद में बाएं से क्या लिख देते थे, उसको दाएं लिख देते थे।
ये जो प्रश्न है ना, ये ऑप्शन में बहुत बार प्रश्न पूछा है, बड़े बड़े एग्जाम में पूछा है। वो सीधा देता है कि बुस्टोफेदन या फिर गुरुमुख लिपि जो है या फिर गोमूत्र जो लिपि है उसको बताओ कैसे लिखी जाती थी, तो दाएं से बाएं, फिर या एक ऑप्शन में बाएं से दाएं कर देता है, दूसरे में दाएं से दाएं भी कर देता है, तो इसका मतलब उलझाकर प्रश्न पूछता है। तो कोई समस्या नहीं है, पहला दायां होना चाहिए, यानी इस प्रकार लिखते थे, इस प्रकार पीछे नीचे, इस प्रकार की जो विधि थी ना, इस विधि को क्या कहते थे, तो इस विधि को क्या कहते थे, इस विधि को कहते थे बुस्टोफेदन विधि, बुस्टोफेदन विधि। बुस्टोफेदन जो विधि रही वो कौन सी थी, तो वो दाएं से बाएं और बाएं से क्या लिखी जाती थी, दाएं लिखी जाती थी। इसका आप लोग अच्छी तरीके से ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट हम लोग अगर बात करें, ये दाएं से बाएं और बाएं से दाएं वाली जो विधि है लेखन कार्य, वो आद्य ऐतिहासिक काल में मिलती है। अब आप थोड़ा जरा सा आंख खोल करके पढ़ोगे ना, तब आपके समझ में आएगा कि सिंधु घाटी सभ्यता में ये सेम की सेम जो है ना विधि मिलती है। इसका मतलब सिंधु घाटी सभ्यता किस काल की हुई, तो आप कहोगे कि जिस भी सभ्यता में ये जो लिपि मिली है वो सारी की सारी सभ्यताएं किस काल की होगी, आद्य ऐतिहासिक काल की। इसलिए आप लोगों से पूछा जाता है कि बताओ हड़प्पा सभ्यता जो है वो किस काल की है, तो हड़प्पा सभ्यता में ये विधि मिली तो वो किस काल की होगी, आद्य ऐतिहासिक काल की। जैसे विश्व की दजला फुरात की जो सभ्यताएं हैं, इराक ईरान की जो सभ्यताएं हैं, यूनान की जो सभ्यताएं हैं, वो सारी की सारी सभ्यताएं किस काल की मानी जाएगी फिर, तो हम कहेंगे आद्य ऐतिहासिक काल की, क्योंकि इसमें मानव ने लिखना तो प्रारंभ कर दिया पर लिखने की विधि उसके समझ में नहीं आई। इसका मतलब लेखन कार्य जो है वो आद्य ऐतिहासिक काल से प्रारंभ हो जाता है, पर मानव ने यहाँ लिखना जो था वो सही ढंग से नहीं लिख पाया, क्योंकि मानव लिखना जानता नहीं था। पहले इसी शुरुआत में यहीं से तो लिखना प्रारंभ किया, तो वो इसको लिख तो दिया पर पढ़ नहीं पाया। यही जो लेखन कार्य जो है ना, हम ये कह सकते हैं कि यहाँ इनको पढ़ा नहीं गया, ये कह सकते हैं। यहाँ तो लेखन कार्य प्रारंभ ही नहीं हुआ था, यहाँ लेखन कार्य प्रारंभ हो गया पर पढ़ा नहीं गया, और उसके बाद में यहाँ लेखन कार्य तो प्रारंभ ही था और उसके बाद में यहाँ पढ़ा गया। तो ये आप लोग थोड़ा सा अच्छी तरीके से याद रखिएगा, क्योंकि ऐतिहासिक काल जब भी आता है या हम लोग जब भी पढ़ते हैं वो इतिहास का काल माना जाता है अंतिम, जहां जाकर के मानव एकदम समझदार हो गया था। परिवार जो था वो पितृसत्तात्मक हो गया था, पहले परिवार मातृसत्तात्मक हुआ करता था, यहाँ जाकर के संयुक्त परिवार हो गया था। ऐतिहासिक काल में पहले एकल हुआ करता था, वहां जाकर के धर्म यानी देवताओं की मान्यता हो गई थी, पर यहाँ कोई देवताओं की मान्यता नहीं थी। तो इसका मतलब इतिहास के तीन भाग माने जाते हैं, प्राग ऐतिहासिक काल, दूसरा है आद्य ऐतिहासिक काल और तीसरा है ऐतिहासिक काल। इसमें क्या कहोगे कि यह प्रारंभिक काल माना जाता है, या मानव की उत्पत्ति हुई थी, पत्थर का जो है ना युग है ना वो कौन सा है, प्राग ऐतिहासिक काल। यहाँ लेखन कार्य प्रारंभ ही नहीं हुए थे, यहाँ हो गए और इनको पढ़ा नहीं गया, फिर यहाँ लेखन कार्य था, यहाँ इनको पढ़ा गया। ये बात आप अच्छी तरीके से ध्यान रखिएगा। अब हम लोग पढ़ते हैं राजस्थान के संदर्भ में पूरा पाषाण काल। पूरा पाषाण, पाषाण काल कह दो या युग कह दो, एक ही बात है। यहां से जो मैं बात लिख रहा हूं वो आप कॉपी में या पेज आपने ले रखा है वहां दर्ज कर लीजिएगा, आप लिख लीजिए, क्योंकि आपका अगर पहले का लिखा है तो ठीक है, कुछ एक अगर आपको ऐसा लगता है कि नहीं ये तो मेरा लिखा हुआ नहीं है तो आप अभी लिख लीजिएगा। अब जो मैं बात बता रहा हूँ राजस्थान के संदर्भ में, क्योंकि मैं इंडियन हिस्ट्री का थोड़ा सा मैंने आपको समझाया था, बाकी मैं जब इंडियन हिस्ट्री पढ़ाता हूँ तब वहाँ पर आद्य ऐतिहासिक काल, प्राग ऐतिहासिक काल, ऐतिहासिक काल की पूरी बात बताता हूँ। आपको सिर्फ राजस्थान का देखना है तो राजस्थान में आप लोग सिर्फ इन्हीं को चीज़ों को देखिएगा, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा पूरा पाषाण काल। देखो, पत्थर के युग का पहला काल जो माना जाता है वो पूरा पाषाण काल है। जब भी मानव ने पत्थर को हाथ में उठाया, पत्थर से औजार बनाए ना, तो मानव औजार बनाना नहीं जानता था। इसलिए हम ये कह सकते हैं कि पूरा पाषाण काल पत्थर के युग का वह पहला काल है जिसमें मानव ने पत्थर के औजार तो बनाए, पर वो औजार जो थे वो बेडोले आकार के थे। इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि मानव ने इस युग में, ये पत्थर का पहला युग है, इसमें मानव ने पत्थर के औजार बनाने प्रारंभ तो कर दिए, पर इनका प्रयोग सही ढंग से वो नहीं ले पाया, क्योंकि मानव औजार बनाना नहीं जानता था। पूरा पाषाण काल का मतलब पाषाण यानी पत्थर के युग का पहला काल माना जाता है। ये आप विशेष तौर से ध्यान रखिएगा। अब प्रश्न क्या पूछा जाएगा, तो राजस्थान के संदर्भ में प्रश्न ये पूछा जाएगा, आपको स्थान पूछा पूछेगा वो एग्जामिनर कि कौन से स्थान से पूरा पाषाण काल के अवशेष मिले और कौन से स्थान से नहीं मिले। सिर्फ इसी भी प्रकार का प्रश्न बनता है, चाहे वो थर्ड ग्रेड से लेकर के फर्स्ट ग्रेड कॉलेज लेक्चरर के अगर एग्जाम की बात करें तो वहां तक भी, आरएस के एग्जाम की बात करें तो वहां तक बस इन्हीं में से सिर्फ प्रश्न यही आता है कि वो सीधा प्रश्न पूछ लेता कि निम्न में से कौन से स्थान से पूरा पाषाण काल, कौन से स्थान से मध्य पाषाण काल, कौन से स्थान से नव या उत्तर पाषाण काल के अवशेष मिले हैं। तो आप पूरा पाषाण काल जो है पत्थर का पहला युग माना जाता है। इस युग में मानव के द्वारा प्रयोग में लाए गए पत्थर के औजारों के अवशेष मिलते हैं। अब हमें सिर्फ और सिर्फ यही देखना है कि राजस्थान, देखो पूरा पाषाण के संबंधित अगर आपसे यह भी पूछे ना कि राजस्थान के फिर बताइए कौन से हिस्से में या कौन सी दिशा में पूरा पाषाण काल के अवशेष जो है वो ज्यादातर मिले, तो एक बात मेरी नोट कर लेना, आप अच्छी तरीके से मेरे हिसाब से समझ पा रहे होंगे, पूर्वी राजस्थान में, हम ये कह सकते हैं पूर्वी राजस्थान में। यानी पूरा पाषाण काल के अवशेष राजस्थान के अलग-अलग जगह से मिले हैं, पर ज़्यादातर अगर बात करें तो वो पूर्वी राजस्थान से हमें देखने को मिलते हैं। दूसरी बात, इनके कुछ स्थान है जैसे विराटनगर हो गया। ये स्थानों का आप विशेष ध्यान रखिएगा, मेरे हिसाब से बहुत अच्छे प्रश्न है। विराटनगर हो गया है ना, ढिंगारिया हो गया। ढिंगारिया आप कहोगे कहाँ है सर, तो जयपुर में है। और विराटनगर भी कहाँ पे है, तो हम कहेंगे विराट यानी बैराट, विराट यानी कौन सा हो जाएगा बैराट, और बैराट कहाँ पड़ता है, जयपुर में। ढिंगारिया जयपुर में है। हम कहेंगे भानगढ़, भानगढ़ जो है ना ये अलवर में है। भानगढ़ कहाँ पर है, अलवर में है। भानगढ़ के अलावा अगर बात करें तो बिगोद भीलवाड़ा से, हमीरपुर भीलवाड़ा से, बिगोद भीलवाड़ा से, हमीरपुर, हमीरपुर जो है ये भी भीलवाड़ा से, देवली, देवली आपको पता ही है सबको, समझदार हो सारे, टोंक में, देवली टोंक से। दूसरी हम लोग अगर बात करें इसके अलावा मानगढ़ हो गया, मंडपिया चित्तौड़ हो गया। ये स्थानों का ध्यान रखिए आप लोग। मंडपिया चित्तौड़गढ़ हो गया, मानगढ़ हो गया, मानगढ़ भीलवाड़ा। ये जो स्थान है, मैं आपको विशेष एक जानकारी बता देता हूं मेरे नॉलेज के हिसाब से, चाहे वो थर्ड ग्रेड से लेकर आरएस के एग्जाम तक की अगर मैं बात करूं ना, सिर्फ और सिर्फ इनमें से स्थान ही पूछे जाते हैं कि कौन से स्थान से पूरा पाषाण काल, कौन से स्थान से मध्य पाषाण काल के अवशेष मिले हैं। ये बात मेरी आप लोग ध्यान रखिएगा। तो विराटनगर बैराट, डिंगारिया अलवर, भानगढ़ अलवर में, बिगोद भीलवाड़ा में, हमीरपुर भीलवाड़ा, देवली टोंक, मंडपिया चित्तौड़ और मानगढ़ जो है भीलवाड़ा से, यहाँ से पूरा पाषाण काल के अवशेष मिले। आपको उलटकर या पलटकर ये भी प्रश्न पूछ सकता है कि राजस्थान में प्रारंभिक पत्थर के युग के या प्रारंभिक पत्थर के काल के अवशेष कहाँ से मिलते हैं, तो अगर दिशा पूछे तो पूर्वी राजस्थान कर देना ज्यादातर, और उसके बाद में अगर आपसे स्थान पूछे तो ये आपके सामने स्थान रहे। इन स्थानों को आप लोग विशेष ध्यान से ध्यान से देखिएगा। बिल्कुल रामलाल बहादुर विराटनगर जयपुर से मिले हैं।
पूर्वी राजस्थान हो जाएगा। और विराटनगर है, भानगढ़ है, डिंगारिया जयपुर है। तो यहाँ से हम कहेंगे पूरा पाषाण काल के अवशेष मिले हैं। नेक्स्ट हम लोग अगर देखें पूरा पाषाण काल तो पत्थर का कौन सा युग है, तो आप कहोगे ये तो पत्थर का पहला युग है। तो अब हम पढ़ते हैं पत्थर के दूसरे युग की तरफ, यानी उसको क्या कहेंगे फिर, तो आप कहोगे कि सर उसको मध्य पाषाण काल कह दो। मध्य मध्य पाषाण काल। मध्य पाषाण काल जो है यह आपको पता ही है, ये पाषाण यानी पत्थर के युग का दूसरा काल माना जाता है। दस हजार साल पूर्व इसका टाइम पीरियड माना जाता है, आप मत लिखना है इसको। उसके बाद में जो है इसके जो अवशेष है दो नदियों से के पास से मिले हैं। वो नदी जो है वो राजस्थान की नदी, आप अच्छी तरीके से ध्यान रखिए, एक तो लूणी है और दूसरी कौन सी है, बेड़च। लूणी और बेड़च नदी के आसपास से इस मध्य पाषाण काल के क्या मिले, अवशेष मिले। मध्य पाषाण काल के क्या मिले, यहां से अवशेष मिले, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। लूणी और बेड़च, इसका भी आप लोग विशेष ध्यान रखिएगा। लूणी और बेड़च जो है, लूणी और बेड़च के पास से मध्य पाषाण काल के अवशेष भी देखने को मिलते हैं। अब जो सबसे बड़ी बात है ना वो ये देखिए, मानव ने सबसे पहले किसी जानवर को पाला तो वो कुत्ता था। कुत्ता के बाद में धीरे धीरे इसने मानव को बैल को पालना शुरू कर दिया है ना। तो यानी पशुपालन का कार्य मानव के द्वारा शुरू किया गया। आपसे सीधा प्रश्न कई बार हजारों बार रिपीट हो गया कि पशुपालन का कार्य कौन से काल में प्रारंभ हुआ, तो वो कौन सा है, मध्य पाषाण काल। तो यहाँ थोड़ा ध्यान रखना, पशुपालन का कार्य, पशुपालन का जो कार्य है ना वो पशुपालन का कार्य मध्य पाषाण काल से प्रारंभ होता है। और ध्यान रखना आप लोग, इसी से सबसे ज्यादा प्रश्न जो है, एक ही प्रश्न बार बार रिपीट हो रहा है कि राजस्थान में सबसे प्राचीन पशुपालन के अवशेष कहाँ से मिले हैं, तो वो है बागोर भीलवाड़ा। यानी पशुपालन के सबसे प्राचीन साक्ष्य जो मिले हैं कहीं में राजस्थान में सबसे प्राचीन, तो वो है बागोर। बागोर कहाँ पड़ता है, भीलवाड़ा। यही बस प्रश्न कि राजस्थान में सबसे प्राचीन पशुपालन के साक्ष्य कहाँ से मिले, तो वो बागोर भीलवाड़ा से मिले। पशुपालन का कार्य जो है वो मध्य पाषाण काल में प्रारंभ हो गया और राजस्थान में सबसे प्राचीन पशुपालन के जो साक्ष्य है वो भीलवाड़ा से। भारत में भी आदमगढ़ से मिले, आदमगढ़ मध्य प्रदेश से, और लगनाज गुजरात से भी इसके मध्य पाषाण काल के, या हम कह सकते हैं कि पशुपालन के प्राचीन साक्ष्य यहाँ से देखने को मिलते हैं। इसके अलावा राजस्थान में बागोर के अलावा कहाँ कहाँ से, तो थोड़ा ध्यान रखिए आप लोग।
एक तो बागौर में सबसे प्राचीन मिले, इसके अलावा आलनिया, आलनिया कहाँ है? तो आप कहोगे जयपुर में। दूसरा कौन सा है? दर्रा। दर्रा आपको पता ही है, कोटा झालावाड़ है ना, कोटा झालावाड़ दर्रा हो जाएगा। उसके बाद में विराटनगर हो जाएगा। विराटनगर यानी हम कह सकते हैं बेराट, बेराट यानी जयपुर। इसके अलावा हम लोग अगर बात करें तो वो सोहनपुर सीकर और समचा समदालवर, सोहनपुर सीकर और समदा अलवर। अभी राजस्थान में कोई पाँच सात दिन दस पंद्रह दिन पहले एक एग्जाम हुआ था, पता नहीं मुझे किसका हुआ था, उसके एक बच्चे ने एक प्रश्न पूछा था, यही प्रश्न भेजा था और उसमें समदा आया हुआ था, तो थोड़ा ध्यान रखना। समदा जो है, समदा, सोहनपुर, विराटनगर, दर्रा, आलनिया, बागोर, यहाँ से राजस्थान में मध्य पाषाण काल के क्या मिले, अवशेष मिले। बहुत शानदार प्रश्न है, आपको सिर्फ और सिर्फ मैं बार बार आप लोगों को कह रहा हूं, सिर्फ और सिर्फ आपको स्थान पूछेगा, स्थान के अलावा वो कुछ भी नहीं पूछेगा, क्योंकि उसके पास पूछने को कुछ भी नहीं है। वो एग्जामिनर सीधा आपसे पूछेगा कि राजस्थान में निम्न में से कौन से स्थान से मध्य पाषाण काल के अवशेष मिले हैं या फिर नहीं मिले हैं। तो ये जो है ये आप अच्छी तरीके से ध्यान रखना। आलनिया जो है वो जयपुर में, विराटनगर जयपुर में। किरण स्वामी क्या कह रहे हो, आलनिया कोटा में है। वो आलनिया जो है, आलनिया राजस्थान में, ऐसा नहीं है कि एक ही स्थान है। आलनिया आप बता रहे हो कोटा में, वो एक छोटी सी सभ्यता है। ये आलनिया जो है ये जयपुर के अंदर है, ध्यान रखना आप लोग, जहां से मध्य पाषाण काल के क्या मिले, अवशेष मिले हैं। दर्रा हम बात करें तो दर्रा कोटा में, विराटनगर विराट जयपुर में, सोहनपुर सीकर में, और समदा कहाँ रहेगा, अलवर में। जयन का, हाँ जयन का किशन लाल मेघवाल कह रहे हैं, जयन का एग्जाम हुआ था उसमें ये पूछा था समदा अलवर से, तो आप लोग अच्छी तरीके से इनका ध्यान रखिएगा। <coughs> नेक्स्ट हम लोग, आप लोगों ने लिख लिया होगा मेरे हिसाब से, और आगे चलता हूं मैं। लास्ट जो इसका रहेगा वो रहेगा उत्तर पाषाण काल या फिर नव पाषाण काल। उत्तर पाषाण काल या फिर नव पाषाण काल, यानी पत्थर के युग का ये अंतिम काल है। इसके बाद में मानव ने जिस धातु का प्रयोग किया वो तांबा था। इसलिए आप लोग पढ़ते भी हो कि मानव ने सबसे पहले किस धातु का प्रयोग किया था, वो कौन सा हो जाएगी, तांबा हो जाएगी। मानव ने सबसे पहले किस पालतू जानवर का, किस जानवर को सबसे पहले पालतू बनाया तो वो कौन सा हो जाएगा, कुत्ता हो जाएगा, है ना। तो उत्तर या नवपाषाण काल है, ये पत्थर का अंतिम काल माना जाता है, जो छह से नौ हजार ईसा पूर्व का माना जाता है। खैर कोई बात नहीं, इनकी आपको नहीं लिखना है।
इस युग में देखो, इससे पहले नवपाषाण या उत्तर से पहले हमने मध्य पाषाण पढ़ा और मध्य पाषाण में मानव ने पशुपालन का कार्य शुरू कर दिया था। इसका मतलब उत्तर या नवपाषाण में पशुपालन का कार्य तो रहेगा ही रहेगा, तो पशु पालने के लिए साथ साथ में किसी घास या घास फूस कचरे की जरूरत होती है, तो इसलिए मानव ने कृषि करना भी क्या कर दिया, प्रारंभ किया। तो हम ये कह सकते हैं कि इस काल में मानव ने पशुपालन के साथ साथ में एक और काम जोड़ दिया जिसका नाम क्या था, कृषि था। तो ये भी थोड़ा सा आप लोग अच्छी तरीके से ध्यान रखिएगा। अच्छा, आपसे अगर कुछ इस प्रकार का प्रश्न पूछा जाए कि ऐसा कौन सा पत्थर का युग है या फिर ऐसा कौन सा इतिहास का काल माना जाता है जिससे मिश्रित कृषि के, अपन कहेंगे मिश्रित कृषि के जो है अवशेष प्राप्त होते हैं, तो वो यही है नव या उत्तर पाषाण, मिश्रित मिश्रित कृषि, मिश्रित कृषि के जो है ना प्रमाण वो भी कहाँ से मिलते हैं, तो आप कहोगे उत्तर या फिर नवपाषाण काल से मिलते। इसका भी थोड़ा आप लोग अच्छी तरीके से ध्यान रखना आप। नेक्स्ट हम लोग अगर बात करें उत्तर या नवपाषाण काल में, तो आपसे वही वापस बात रहेगी, मैं बार बार आपसे कह रहा हूं कि नव या उत्तर पाषाण काल के आपको स्थान पूछेगा कि निम्न में से कौन से स्थान से उत्तर या नव पाषाण काल के साक्ष्य या मिले, तो आप लिखिएगा सबसे पहले बागोर भीलवाड़ा, भैंसरोडगढ़ चित्तौड़गढ़। देखो एक तो हो जाएगा बागोर, बागोर कहाँ पड़ता है, भीलवाड़ा में। एक हो जाएगा अपन कहेंगे भैंसरोडगढ़, भैंसरोडगढ़ कहाँ है, तो हम कहेंगे भैंसरोडगढ़ चित्तौड़गढ़ में है। उसके बाद में एक नदी भी हो जाएगी जिसका नाम है चंबल, है ना, एक नदी भी हो जाएगी जिसका नाम चंबल है। उसके बाद में विराटनगर हो जाएगा, उसके बाद में क्या हो जाएगा, विराटनगर भी हो जाएगा। विराटनगर यानी कौन सा हो जाएगा, बेराट हो जाएगा, विराटनगर यानी बेराट हो जाएगा। इसके बाद सोहनपुर हो जाएगा, है ना, सोहनपुर भी हो जाएगा, हरसौर भी हो जाएगा, सोहनपुर भी हो जाएगा। सोहनपुर कहाँ, सीकर में। और उसके बाद में हरसौर भी हो जाएगा, हरसौर, हरसौर कहाँ पड़ता है, तो आप कहोगे अलवर में, अलवर में। उसके बाद में हम लोग अगर बात करें ना, एक स्थान और है वो अच्छी तरीके से ध्यान रखना, जिसका नाम है समदड़ी। समदड़ी कहाँ पड़ता है, बाड़मेर। समदड़ी कहाँ है, बाड़मेर। समदड़ी के अलावा हम लोग अगर बात करें तो भरणी टोंक, भरणी टोंक। इसके अलावा चंबल के अलावा इसमें कोई नदी पूछे ना तो वो नदी भी कौन सी हो जाएगी, लूणी हो जाएगी। ये ध्यान रखना आप लोग। समदड़ी बाड़मेर और भरणी टोंक का तो भरणी एक स्थान तो इसमें भरणी रखना याद, और एक स्थान कौन सा रखना है, हरसोर। हरसोर कहाँ पड़ता है, अलवर में। तो आप ये स्थान आप विशेष तौर से याद रखिएगा। मेरे हिसाब से स्थान जो है वो सबसे महत्वपूर्ण है, आप इनको अच्छी तरीके से जानकारी इनकी रखिएगा और यही आपके लिए सबसे बड़ी कामयाब, मेरे हिसाब से सबसे महत्वपूर्ण आपके टॉपिक है रहेगा। तो देखिएगा राजस्थान में हमने पूरा पाषाण काल, मैं एक बार आपको वापस ले चलता हूं। हमने शुरू किया था पूरा पाषाण काल, तो पूरा पाषाण काल पत्थर का पहला युग जो पूर्वी राजस्थान में सर्वाधिक साक्ष्य मिले। उसके बाद विराटनगर, ढिंगारिया, भानगढ़, बिगोद, हमीरपुर, देवली, मंडपिया, मानगढ़, ये जो ऐसे स्थान है जहां से पूरा पाषाण काल के क्या मिले, अवशेष मिले। आपसे इस प्रकार का प्रश्न देखो, भाषा हमेशा प्रश्न की सेम डिक्टो बुक की नहीं रहती है। भाषा वो एग्जामिनर आपको उलझाने के लिए, आपको फेल करने के लिए भाषा वो अपने हिसाब से अच्छी से अच्छी प्रश्न में शामिल कर सकता है। इसलिए क्या करते हो आप लोग, आपने कभी देखा होगा कि बुक में जो आप पढ़ते हो प्रश्न वहीं वहाँ मिल जाता है आपको, बाकी वैसी लैंग्वेज जैसी बुक में लिखी वैसी कभी नहीं मिलती है। तो इसलिए आप थोड़ा ध्यान रखिएगा। आपसे सीधा इस प्रकार का पूछा जा सकता है कि राजस्थान में बेडोले पत्थर के आकार के औजार जो है वो राजस्थान में कहाँ कहाँ से मिले। तो मैंने कहा ये पत्थर का पहला युग है, तो मानव जब भी हम कोई चीज़ बनाते हैं तो क्या पहली पहली बार में सही बना पाते हैं? नहीं। तो इसका मतलब ये है कि ये पूरा पाषाण काल में मानव ने पत्थर के औजार बनाए पर वो बेडोले आकार के थे। इसका मतलब ये पूरा पाषाण काल की बात कर रहा है, बेडोले आकार के पत्थर के औजार पूछ रहा है, इसका मतलब पूरा पाषाण काल के बात कर रहा है। तो पूरा पाषाण काल के सामने आपके यहाँ रहे तो आप अच्छी तरीके से इसको ध्यान रख सकते हो। दूसरा रहा मध्य पाषाण काल। तो धीरे धीरे मानव ने क्या किया, पत्थर के औजारों को, है तो तीनों पाषाण काल ही, तो इसका मतलब दूसरा काल आया तब तक मानव ने धीरे धीरे क्या, कुल्हाड़ी को, हाथ का कठोरा है, गंडासा है, उनको धीरे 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 क्या है कि कम हल्का थोड़ा कर लिया, क्योंकि धीरे धीरे मानव समझदार हो गया ना, प्रयोग में लेते रहा उन औजारों को। तो इसने यहाँ पर जो औजार जो है, यहाँ पर मध्य पाषाण काल में पत्थर के औजार नुकीले आकार के थोड़े बन गए थे। साथ साथ में इसने पशुपालन का कार्य प्रारंभ कर दिया। पशुपालन के साक्ष्य प्राचीन सबसे राजस्थान में कहाँ से मिले तो वो रहेगा बागोर। फिर आलनिया, दर्रा, विराटनगर, सोनपुर और समदा जो है, ये अच्छे से याद रखना, ये अभी अभी एग्जाम में आया है समदा अलवर में, बहुत बढ़िया प्रश्न है ये। समदा अलवर से पूरा मध्य पाषाण काल। उसके बाद दो नदी है, एक तो लूणी है और एक कौन सी है, बेड़च, यहाँ से मिले हैं।
उसके बाद में उत्तर या नवपाषाण, यहाँ देखो मानव ने पहिए का भी आविष्कार कर लिया था। पहिए का आविष्कार जो है ना वो किस काल का माना जाता है? नव या पाषाण काल का। क्यों? क्योंकि मानव ने पशुपालन और यहाँ पर कृषि का प्रारंभ कर दिया, तो मानव के लिए गाड़ी की भी क्या पड़ी, जरूरत पड़ी मानव को, तो इसलिए उसने यहाँ पहिए बना करके लकड़ी के या पत्थर के, और फिर क्या है गाड़ी भी बना दी यहाँ पर, तो पहिए का आविष्कार भी यहाँ से हो गया। मिश्रित कृषि के अवशेष जो है वो उत्तर या नवपाषाण काल। उसके बाद में ये आपके सामने स्थान रहे, बागोर, भैंसरोडगढ़, चंबल, विराटनगर, लूणी, बेराट हो गया, सोनपुर हो गया, हरसोर हो गया, भरणी टोंक हो गया, समदड़ी, बाड़मेर, जहां से उत्तर या फिर नवपाषाण काल के अवशेष मिले हैं। रामलाल बहादुर, तिलवाड़ा बाड़मेर, क्या है तिलवाड़ा बाड़मेर? प्राचीन सबसे पशु मेला लगता है तिलवाड़ा बाड़मेर में। <coughs> तो ये हम लोग सभ्यताओं की अगर बात करें तो सभ्यताओं में सबसे अच्छी जानकारी हमें ये सबसे पहले देखने को मिलती है, और इन्हीं जानकारियों के माध्यम से हम लोग क्या है सबसे पहले इनको देख देखते हैं और समझते हैं। तो इस प्रकार के प्रश्न जो है वो आपको थोड़े अच्छी तरीके से ध्यान रखने हैं। अब लोग हम क्या है हमेशा की तरह जब भी मैं कोई टॉपिक पढ़ाता हूं तो सबसे पहले उनकी शुरुआत जो है वो व्यापक रूप से करता हूं, उसके बाद में हम उस टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। तो आज भी हमारा वही रहेगा। अब तो हमने ये समझा कि राजस्थान में मध्य पाषाण काल, पूरा पाषाण काल, नव पाषाण काल, या फिर हम ये कह सकते हैं कि आद्य ऐतिहासिक काल या फिर प्राग ऐतिहासिक काल, इनके अवशेष राजस्थान में कहाँ कहाँ से मिले ये हमने देखा। अब हमेशा की तरह टॉपिक का जो स्वरूप है वो हमने पढ़ा। अब हम क्या करते हैं टॉपिक शुरू, तो राजस्थान की सभ्यताएं, और सभ्यताओं में सबसे पहली कौन सी? कालीबंगा। कालीबंगा सभ्यता। देखो मैं कुछ एक चीज बताऊंगा, मैंने आप लोगों को लिखवा रखी है, मैं सिर्फ और सिर्फ रिपीट करवाऊंगा और कुछ भी नहीं करवाऊंगा। मैं सिर्फ रिपीट करवाऊंगा और वो भी एक मुख्य एक मुख्य एक बातें करवाऊंगा, क्योंकि इतनी सारी चीजें नहीं लिखी जा सकती, टाइम वेस्ट करने से कोई मतलब वाली बात नहीं है। हमें उतना ही चाहिए जितना हमारे एग्जाम के लिए पर्याप्त रहे। तो कालीबंगा जो है, एक तो ये ध्यान रखना है कि कालीबंगा कौन सी भाषा का शब्द है, तो आप क्या कह सकते हो, सिंधी भाषा का शब्द है, जिसका अर्थ काले रंग की चूड़ियां होता है, सबको पता है। तीसरी दूसरी बात हमें ये रहेगी, ये किसका केंद्र है, तो हम कहेंगे ये सिंधु घाटी सभ्यता का ही केंद्र है। सिंधु घाटी सभ्यता की ये तीसरी राजधानी है। डॉक्टर दशरथ शर्मा जो थे ना, इन्होंने इनको कालीबंगा सभ्यता को सिंधु घाटी सभ्यता की कौन सी राजधानी कही है, तीसरी राजधानी कही है। तीसरी बात हम लोग अगर करें वो ये कि कालीबंगा सभ्यता को दीनहीन बस्ती कहा जाता है।
दीनहीन बस्ती जो है वो भी कालीबंगा सभ्यता को इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर सर्वाधिक कच्ची ईंटें मिली है, इसलिए इसको दीनहीन बस्ती के नाम से पुकारा जाता है। कालीबंगा सभ्यता की अगर बात करें, एक तो खोज हो जाएगी, एक इसका जो है उत्खनन पहली बार हो जाएगा और एक उत्खनन दो बार इनका हुआ, तो इनकी भी देख लेते। खोज जो थी वो एलपी टेसिटोरी हो जाएगा, मेरा बताया हुआ है अच्छी तरीके से आप लोगों को सबको टेसिटोरी। उत्खनन की बात करें तो यहाँ अमलानंद घोष हो जाएंगे, अमलानंद घोष उन्नीस सौ बावन में, और यहाँ हो जाएंगे बीबी लाल और बी के थापर, ये हो जाएंगे 1961 से लेकर के 1966 तक। बस आपको कुछ याद नहीं रखना है, आपको इस एलपी टेसी देखो, एलपी टेसिटोरी जो महाराजा गंगा सिंह के समय Bikaner थे, तब इनका गंगानगर, हनुमानगढ़, पीलीबंगा इनकी तरफ जाना हुआ, तो अब इन्होंने सबसे पहले इस सभ्यता के बारे में जानकारी जुटाई थी, पर इनकी जानकारी पर इतना ध्यान नहीं दिया गया। तो हम ये कह सकते हैं कि सबसे पहले कालीबंगा सभ्यता का पता किसने लगाया, तो एलपी टेसिटोरी ने। उत्खनन सबसे पहली बार किसने किया, अमलानंद घोष ने उन्नीस सौ बावन में। उसके बाद में दोबारा उत्खनन और किया गया बीबी लाल, बृजवासी लाल, बी के थापर, बालकृष्ण थापर के द्वारा उन्नीस सौ इकसठ और छियासठ के बीच में। तो थोड़ा ध्यान रखिएगा। प्रेम क्या जी सर, रामेश निभादू यस सर, ठीक है, प्रेमी क्या सौ प्रतिशत राइट सर, बिल्कुल सही बात है। तो उत्खनन बीबी लाल और बी के थापर के द्वारा उन्नीस सौ इकसठ से छियासठ के मध्य और अमलानंद घोष के द्वारा उन्नीस सौ बावन के बीच। तो ये भी थोड़ा सा आप अच्छी तरीके से ध्यान रखिएगा। और क्या बातें हो सकती है कालीबंगा के संदर्भ में, देखो कालीबंगा के संदर्भ में अगर बात देखें ना तो वो ये रहेगी कि इनका पांच स्तर पर उत्खनन हुआ। कितने स्तर पर? पांच स्तर पर उत्खनन, पांच स्तर पर उत्खनन हुआ, पांच स्तर पर उत्खनन हुआ इसका। पांच स्तर पर उत्खनन का मतलब ये कि दो का पहले हो गया था प्राक हड़प्पा जिसको आप लोग कहते हो, और उसके बाद में तीन ऐसे स्थान थे जिनका बाद में उत्खनन हुआ, तो ये भी थोड़ा सा आप ध्यान रखिएगा। पांच स्तर पर है ना, तो उनका हम लोग देखते हैं, पांच स्तर पर दो का देखते हैं। देखो यहां पर क्या है कि एक दुर्गनुमा टीला मिला है, दुर्गनुमा एक तो टीला मिला है और एक हम ये कह सकते हैं जिसको पश्चिमी टीला कहते हैं। तो एक तो दुर्गनुमा नगर टीला मिला है और एक दुर्गनुमा बिना नगर टीला मिला है। दुर्गनुमा टीला टीला मिला है और एक हम ये कह सकते हैं कि दुर्गनुमा नगर मिला है। देखो ये दुर्गनुमा जो टीला है ना, या हम ये कह सकते हैं कि यहाँ पर अमीर लोग रहते थे, अनुमान लगा सकते हैं ये यहाँ पर कौन से लोग रहते थे, हम कह सकते हैं गरीब लोग रहते हैं। इसको दुर्ग टीला और पश्चिमी टीला ये भी कह सकते हो आप लोग, पश्चिमी टीला हो गया एक तरफ और एक तरफ जो दूसरा है जिसको दुर्गनुमा नगर कहते थे। तो इसका मतलब ये कह सकते हो कि यहाँ दुर्गनुमा जो टीला जो स्थान खुदा इसको मिला, खोदा गया जब यहाँ पर अमीर लोग रहते थे और दुर्गनुमा नगर जो है जहाँ पर गरीब लोग रहा करते थे। तो इसकी पांच स्तरों पर खुदाई की गई। सबसे पहले जो स्तर दो जो थे वो यही है, एक तो दुर्गनुमा टीला हो गया और एक दुर्गनुमा नगर हो गया जहाँ पर गरीब लोग निवास करते थे। नेक्स्ट अब बात इनकी ये रहेगी कि यहाँ से उपकरण किस किस प्रकार के या उदाहरण क्या मिले। एक तो देखना सड़कें जो थी वो समकोण पर काटती थी, सड़कें जो थी ना वो समकोण पर काटती थी, बस इतना ही याद रखना आपको और कुछ भी नहीं रखना है। सड़कें समकोण पर काटने वाली कौन सी सभ्यता है तो वो कालीबंगा हो जाएगी। सड़कें समकोण पर काटती थी और नगर, ये नगरीय सभ्यता थी। कैसी सभ्यता थी? नगरीय सभ्यता थी, ये ध्यान रखना आप लोग। ये नगरीय सभ्यता थी क्योंकि हम ये कह सकते हैं ये, ये कौन सी सभ्यता थी? नगरीय सभ्यता थी। नगरीय सभ्यता का प्रमाण आपको पूछे कहां से मिला, तो इन्हीं सड़कों के समकोण काटने के आधार पर हम ये कह सकते हैं कि ये नगरीय सभ्यता थी। दूसरी बात जो है, ये नगरीय सभ्यता थी, सड़कें समकोण पर काटती थी और समकोण पर काटती थी, इसका मतलब ये है <coughs> कि इस प्रकार का एक मकान हो गया, इस प्रकार का एक मकान हो गया, इस प्रकार का एक मकान हो गया, उसके बाद में यहाँ एक मकान हो गया और उस यहाँ एक मकान हो गया, यहाँ एक मकान हो गया। इस प्रकार की जो सड़कें थी ना, इस प्रकार की थी सड़कें, ये इस प्रकार की सड़कें एक दूसरे को समकोण पर काटती थी। ये जो पद्धति जो थी ना, ये दूर से ऐसा लगता था कि जाल सा बिछा हुआ है, इसलिए इस समकोण पर काटने वाली सड़कों की विधि को है ना इन्होंने नाम दे दिए कुछ। एक का आप कह सकते हो इसको जाल पद्धति कहते हैं, कुछ एक कह देते हैं इसको ग्रीक पद्धति कहते हैं, कुछ एक इसको इस कह देते हैं कि इसको ऑक्सफोर्ड पद्धति कहते हैं, ऑक्सफोर्ड पद्धति, कुछ एक इसको चेम्सफोर्ड पद्धति की कह देते हैं। तो ये अलग अलग नाम है, जाल पद्धति, ग्रीक पद्धति या ग्रिड पद्धति, ये ग्रीक ग्रिड पद्धति है, ग्रिड पद्धति, ऑक्सफोर्ड पद्धति कहते थे इसको, और इसको चेम्सफोर्ड पद्धति के नाम से इनको जानते थे। तो बस इतना ही ध्यान रखना कि जाल पद्धति, ग्रिड पद्धति की जो सड़कें थी या नगर जो था वो कौन सी सभ्यता में था, तो हम कह सकते हैं कालीबंगा। सड़कें एक दूसरे को समकोण पर काटती थी, सभ्यता कैसी थी, नगरीय थी। नेक्स्ट हम लोग अगर देखें तो वो ये रहेगा कि अपन कहेंगे नालियां जो यहाँ पर है, नालियां कच्ची ईंटों की भी थी और नालियां पक्की की थी, दोनों ही थी। उसके बाद में जो घरों के दरवाजे जो थे वो पीछे की तरफ खुलते थे, आगे की तरफ नहीं खुलते थे। यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि नालियां जो थी ना वो लकड़ी की भी मिलती है, यहाँ पर लकड़ी की नालियां भी यहाँ पर देखने को मिलती है। ये लकड़ी की नालियों वाला मेरे हिसाब से सबसे ज़्यादा प्रश्न अच्छा है, इसको भी थोड़ा सा आप लोग अच्छी तरीके से ध्यान रखिए। नालियां कच्ची भी थी और नालियां पक्की भी थी। दूसरी बात कहेंगे दरवाजे पीछे की तरफ खुलते थे, दरवाजे पीछे की तरफ खुलते थे और लकड़ी जो थी वो नालियों की भी यहाँ देखने को मिलती है। ये भी थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखिएगा। यहाँ हम ये भी कह सकते हैं कि अपन कह सकते हैं कि यहाँ पर भूकंप के साक्ष्य भी मिले हैं, भूकंप के साक्ष्य भी यहाँ देखने को मिलते हैं, भूकंप के साक्ष्य भी मिलते हैं। यहाँ पर जोते हुए खेत के साक्ष्य भी मिलते हैं, जोते हुए खेत के साक्ष्य भी मिलते हैं, यहाँ पर जोते हुए खेत के साक्ष्य भी मिलते हैं। उसके बाद हम ये कह सकते हैं ये ये जो जोते हुए खेत के साक्ष्य है ना, ये विश्व में सबसे पहले यहीं से मिले थे। भूकंप के साक्ष्य भी सबसे पहले यहीं मिलते हैं एकमात्र, और जोते हुए खेत के साक्ष्य भी है वो भी यहाँ से। अच्छा, जोते हुए खेत के साक्ष्य आपसे पूछ ले कि कौन सी दिशा से कौन सी तरफ है, तो हम ये कह सकते हैं कि पूर्व से तो पश्चिम है और उत्तर से क्या है, दक्षिण है। इस प्रकार के जोते हुए खेत के जो साक्ष्य है वो भी कहाँ से मिलते हैं, हम कहेंगे कालीबंगा से मिलते हैं। इसके अलावा आपको अगर पूछा जाए कि यहाँ पर अग्निवेदिकाएं भी मिलती है, अग्निवेदिकाएं भी मिलती है देखने को, अग्निवेदिकाएं भी मिलती है। इसका मतलब अग्निवेदिकाएं मिलती है तो यज्ञ का उल्लेख भी मिलेगा, तो यहाँ पर कुछ एक यज्ञ करने के भी उल्लेख मिलते हैं, ये भी थोड़ा ध्यान रखना। कालीबंगा सभ्यता के जो परिवार जो था, परिवार की अगर बात करें तो वो मातृसत्तात्मक था, मातृसत्तात्मक था, क्योंकि कालीबंगा खुद एक किस सभ्यता का केंद्र माना जाता है, सिंधु घाटी सभ्यता। तो सिंधु घाटी सभ्यता में परिवार मातृसत्तात्मक था, तो यहाँ भी क्या होगा, मातृसत्तात्मक होगा। दूसरी बात हम ये करें तो वो ये रहेगी कि कालीबंगा यानी स्वतंत्रता काल, स्वतंत्रता काल के पश्चात प्रथम केंद्र था ये जिसकी स्वतंत्रता यानी उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद में पहली बार इसका उत्खनन किया गया। ये थोड़ा सा आप लोग अच्छी तरीके से ध्यान रखिएगा, पहली बार इसका उत्खनन किया गया, इस बात का आप लोग विशेष से ध्यान रखिएगा। ये भी आपको थोड़ा सा अच्छी तरीके से याद रखना है।
यहां से मिट्टी के बर्तन मिले तो वो कैसे मिले हैं, तो आप कह सकते हो लाल गुलाबी, लाल गुलाबी मृद भांड मिले हैं। मृद भांड का मतलब मिट्टी के बर्तन कैसे मिले, लाल गुलाबी मिले। ये भी आप अच्छी तरीके से ध्यान रखना। ये दो फसल उगाया करते थे। यहाँ के जो लोग हैं ना, वो एक बार में, एक बार में कितनी, दो फसल, दो फसल उगाया करते थे। ये भी थोड़ा सा अच्छी तरीके से आप लोग ध्यान रख लेना। लाल गुलाबी मृद भांड मिले, मृद भांड में से पक्का ही क्वेश्चन आएगा, क्योंकि आज दो तीन एग्जाम मैंने पीछे के देखे, वहां से यही मृद भांड ही पूछ रहे हैं कि दूसर चित्रित मृद भांड कहाँ से मिले, भूरे रंग के कहाँ से मिले, सफेद रंग के कहाँ से मिले, लाल कहाँ से मिले, काले कहाँ से मिले, कम पक्के मृद भांड कहाँ से मिले, कहाँ से नहीं मिले, कहाँ से मिले, यही प्रश्न सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो लाल गुलाबी मृद भांड जो है वो भी कालीबंगा से देखने को मिलते हैं। तांबे के उपकरण भी कुछ मिले हैं कि बिल्कुल मिले हैं। तांबे के मनके मिले हैं, तांबे के शंख चूड़ियां बेल, तांबे के मनके मिले हैं, आभूषण, मनके यानी आभूषण मिले हैं। तांबे की चूड़ियां मिली हैं, तांबे की क्या मिली है, चूड़ियां मिली हैं। तांबे के कुछ एक बर्तन भी मिले हैं, ये भी थोड़ा ध्यान रखना, बर्तन भी कुछ एक यहाँ से मिले हैं। बेल की मृण मूर्ति मिली है यहाँ से, बेल की मृण मूर्ति मिली है, बेल की मृण मूर्ति भी देखने को मिलती है यहाँ पर, थोड़ा ध्यान रखना आप लोग। <coughs> यहाँ का पालतू जानवर जो आपको पता ही है, यहाँ का कुत्ता था, कुत्ता, पालतू जानवर कुत्ता, ये भी थोड़ा सा अच्छी तरीके से ध्यान रखना, ये विशेष तौर से आप लोग अच्छी तरीके से ध्यान रखना, इसका भी थोड़ा सा आपको अच्छी तरीके से ज्ञान होना चाहिए। यहाँ पर ईंटों का आकार जो है इतना मेरे हिसाब से डीप नहीं पूछा जाएगा, हालांकि मेरा ऑफलाइन कक्षा में बहुत सारा करवा भी रखा है। ईंटों का आकार जो है यहाँ का वो कितना था, तो ईंटों का आकार था तीस इंटू पंद्रह इंटू सात पॉइंट पाँच सेंटीमीटर। ये जो है यहाँ की ईंटों का क्या है, आकार है। ठीक है, तो आज की कक्षा में हम लोग इतना ही पढ़ेंगे और बाकी जो कक्षाएं हैं उनका मैं आप लोगों को टाइम टेबल बता देता हूँ कल का। कल ऑनलाइन में थोड़े अपन जो अभी पढ़ रहे हैं ना, इन क्लासों के अंदर टाइम टेबल थोड़ा चेंज हुआ है। सुबह टाइम टेबल आप लिख लीजिएगा अच्छी तरीके से। कल मेरी क्लास तीन बजे से नहीं आएगी, ये पहले बता देता हूँ। नौ से दस तो आएगी ईश्वर सर की। सुबह ऑनलाइन कक्षा में जब यहाँ आप लोग पढ़ते हो, नौ से दस तो आएगी ईश्वर सर की, दस से बारह आएगी reasoning की क्लास सत्यवान जी सर की, बारह से दो बजे तक आएगी मेरी, rajasthan gk की, दो से चार आएगी देवीदान सर मैथमेटिक्स की, और फिर पाँच से सात भी आएगी देवीदान सर मेंसुरेशन की। तो एक बार फिर नौ से दस ईश्वरजी सर की, दस से बारह सत्यवान सर, बारह से दो मेरी, और दो से चार किसकी आ जाएगी देवीदान सर, और फिर पाँच से सात भी किसकी आ जाएगी देवीदान सर। तो आज के लिए इतना ही, हम कल फिर रूबरू होंगे आपके सामने, मैं होऊंगा आपका तो टॉपिक यही लेकर के सभ्यताएं। तो आप तब तक के लिए आप अच्छे से तैयारी कीजिएगा और थैंक यू, थैंक यू, धन्यवाद।
आप कर दो ना।
ब्लॉग।
क्या ऑफ कर दो।
हम्म।